बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिरहीम अस्सलाम वालेकुम कैसे हो प्रिटी प्रिटी वीवर्स I hope बिल्कुल ठीक है हम भी अलम्दुलिल्ला ठीक है आपका स्वागत है कुकिंग विट साधिया में आज मैं Day 2 और Day 3 का व्लॉग लेकर आपके सामने आई हूँ Day 1 का मैंने आपको पहले ही दे दिया चांदरात और Day 1 मैंने डाल दिया था इदुल अधा में क्या होता है Guys बहुत काम होते हैं और अलम्दुलिल्ला हमारे यहां कुर्बानी माशाला से होती है तो हमें बहुत काम होते हैं इसलिए मैंने आपको मेरे बकरे भी दिखाए थे तो कुर्बानी की वज़ा से ज़्यादा से ज़्यादा काम था इसके लिए मैं अफलोडिंग में थोड़ी देर लग गई है Guys तो माफ कीजिएगा और मेरे व्लॉग को देखते रहिएगा ये देखे ये मैंने आपको ये जो क्लिप बताई है उसमें मैं थोड़ा घूमने चले गई थी इद के दिन हम लोग थोड़ा बाहर निकले थे आउटसाइड विजिटिंग करने के लिए ये था के थोड़ी आउटिंग हो जाए तो मन भी फ्री हो जाएगा तो रात में हम लोग थोड़ा आउटिंग के लिए चले गए थे और मैंने आपको अपनी मेहंदी बताना भूल गई थी इसके लिए मैंने आपको अपनी मेहंदी भी बता दी पर अपनी नहीं बताई थी इसके लिए मैंने अपनी महंदी भी आपको बता दिये देखिए गाईस माशाला बहुत अच्छी लगाई थी मुझे सब लोगों ने मिलकर महंदी लगाई थी बच्चीयों ने माशाला से बहुत प्यारा रंग भी आया था इसके लिए मैंने आपको ये क्लिप भी बता दि कि आप लोग भी देख लें कि मेरी मेंदी कैसी थी आप लोग मिसना करें और गाईस माशाला से इतने अच्छे काम सारे मेरे हो गई इद भी इतनी अच्छी गुजरी कि किसी चीज़ की तकलीफ और कोई प्रॉब्लम ना हुई लोग डाउन होने की वज़ा से मेरी इद और इदुल अधा माशाला इतनी अच्छी गई कि जिसकी कोई बात नहीं और अलहमदुलिल्ला से हमने बहुत इंजॉई किया डे वन पर मैंने गोश्ट का कोर्मा खीर, पूरिया वगेरा बनाई थी और ये डे टू पर मैं आपको रोटियां बता रही हूं हमारे घर में रोटियों का रिवाज है और मेरे ससूर जी है वो दाल नहीं खाते तो उनके लिए हमने गोश्ट नहीं खाते तो उनके लिए हमने दाल बनाए और फिर रिटन मेरे घर में दावत थी इसके लिए मैंने वापिस पूरिया बनाई थी उसकी वीडियो में आपको दिखा रही हूं और इतनी अच्छी बनी थी माशालला से सबको बहुत पसंद आई थी और मेरी यही आदत है और मैं यही कोशिश करती हूँ अच्छ बहुत रोटिया थी बनाया था के मेरी एक बेहन की बेटी का बड़्डे था तो मैंने सोचा उसका celebration भी हो जाएगा फिर हमने थोड़े पाओं मंगा लिये थे और ये मैंने कबाब बनाई थी उसका मसाला मैं आपको बता रही हूँ और ये चटनी भी हमने बनाई थी इतनी अच्छी तरह से मैंने सारी चीज़े preparations करके पहले ही रख दी ती और ये मैं आपको बता रही हूँ देखो मैं काम के साथ अपना कीचन भी साफ करते रहती हूँ अलम दिल्ला मुझे आदत है मेरे कीचन को साफ रखने की मुझे जरा भी गंदकी वाला कीचन पसंद नहीं और ये मैंने सब के लिए पुलाओ बनाया था इसकी रेसिपी मैं इंशाला अपलोड करने वाली हूँ आपको लोग कमेंट कीजिएगा के चाहिए के नहीं तो मैं जल्दस जल्द अपलोड करूँगी ये मैंने पुलाओ बनाया था जमजम पुलाओ इसके लिए इसकी recipe मैंने बना चुकी हूँ, इसकी recipe मैं add कर दूँगी, देखिए माशालला से कितना अच्छा color आया और कितना अच्छा दिखराया ये पुलाओ, आप लोग भी इन्शालला ट्राइ करना में जब recipe दूँगी तो, Guys, आप लोग देखिए, हर चीज़ आप घर में बना कर देखिए, कितनी बरकत माशालला से होगी, और हर चीज़ में आपको कामियाबी मिलेगी, कोई भी चीज़ आपकी बेकार नहीं जाएगी, इसके लिए आपको चाहिए, कि आप हर चीज़ को घर में ही try करें और बनाते र चीज़, आपको पसंद है कि और ते खुदी काम करें और खुदी सारी चीज़े करें, यह सब आजकल ट्रेंड चल रहा है, उससे हमें नहीं follow करना, और देखें मैंने कचुमबर भी आपको बता दिये, कि पर कचुमबर भी बनाई हैं घर पर अपने, और गाइस मेरे इस व लोगों पर जो बीती है, वो किसी और पर ना बीते, और अल्ला से उनकी हिफाज़त मांगे, देखें गाइस कितनी बुरी तरह बेरहमी से, जो वीडियो ले रहा है, वहापे भी पुरा हिल चुका है, तो आप समझ सकते हैं किस तरह से यह सारी चीज़े हुई होगी, तो प कि आजकल बारिश हो रही है, कितना पानी भर चुका है हर जगा, हमें तो सुकून से हम रह लेते हैं कि हमारे घर पर पानी नहीं आ रहा है, हम यह नहीं सोचते हैं कि विचारे जिनके घर में पानी भर गया होगा, वो लोग कैसे रहते होंगे, इसके लिए हर इंसान के अब लेज़ अब लेज़ अब लेज़ आपके सामने आउंगी मेरी चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले किसी की मैनत को जाय ना करे, मेरी हर एक वीडियो को लाइक करे और बेल आइकन जरूर दबाए तो आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगे और गाईज हमेशा ध्यान रखे कि अल्ला से ही दुआ मांगे अल्ला ही सब कुछ करने वाला है, इसके लिए कभी किसी और के सामने अपने सर को ना जुका है अल्ला के सिवा क्योंकि अल्ला के सिवा कोई माबुद ही नहीं है तो हम दूसरों के सामने सर जुका कर करेंगे क्या और इंशालला मेरी नई रेसिपी पुलाओ की में डालने वाली हूँ इसलिए आप रहे मेरे साथ रहिएगा और आपको मैं अच्छी से अच्छी रेसिपी देती रहूंगी अल्ला हाफिज दुआ में याद रखना खेरियत वा आफियत से रहिएगा अल्ला हाफिज गाइज